Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो आज की वीडियो में आप लोगों को मैं जो लोन एप्लीकेशन का रिव्यू दूंगा, इस एप्लीकेशन का मैं Personal finance assistant. तो गाइस इस एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं इस एप्लीकेशन की रियलिटी बताऊंगा कि इस लोन एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लिया जाता है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जाता है और ये एप्लीकेशन लोन के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं। और गाइस अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन ले चुका है, लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। तो गाइस जरूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा और इस टाइप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो guys personal finance assistant loan application के ऐड आप लोगों को फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब और काफ़ी सारे जगह पे दिखने को मिल जाएगा। और गाइस आप लोग क्या कर रहे हैं, इस एप्लीकेशन के रिव्यू वगैरह चेकआउट ना करके इस एप्लीकेशन पे तुरंत जाके लोन के लिए अप्लाई कर दे रहा है। फिर गाइस क्या होता है, अगर आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिविल अच्छा है, तो आप लोगों को इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन मिल जाता है। बट गाइस इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से जो टेन्योर डे प्रोवाइड किया जाता है वो बहुत ही कम है, सिर्फ सेवन डेज के लिए। और गाइस अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेंगे तो आप लोगों को काफ़ी सारे प्रॉब्लम का सामना करना होगा। जैसे कि जब आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आप लोगों को काफ़ी सारे परमिशन अलाउ करने के लिए कहा जाता है और आप लोग क्या करते हैं, सारे के सारे परमिशन को अलाउ कर देते हैं। और उसी टाइम इस टाइप का लोन एप्लीकेशन क्या कहता है, मोबाइल की data, contact list, gallery, social media account जैसे कि फेसबुक अकाउंट, इंस्टाग्राम अकाउंट को भी हैक कर लेता है। फिर गाइस अगर आप लोग इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन पे लोन लेने के बाद लोन को टाइमली किसी भी कारण रिपेमेंट नहीं कर पाएंगे तो लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले आपको और आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल किया जाएगा। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए क्या कहता है, जब लोग लोन के लिए अप्लाई करते हैं उसी टाइम जो सेल्फी फोटो अपलोड करते हैं उस फोटो के साथ न्यूड फोटो ऐड करके उस एडिटेड न्यूड पिक्चर को कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है। और साथ ही साथ लोन रिपेमेंट के लिए उस एडिटेड न्यूड पिक्चर को सोशल मीडिया पे भी वायरल करने की धमकी देता है। और गाइस इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन ऐसा भी करता है कि लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल करता है। तो कैसे भी बात है कि अगर कोई already personal finance assistant loan application पे लोन लेके फंस चुका है, यानी गाइस आप लोगों ने इस एप्लीकेशन पे लोन लिया है, लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को harrasment और ब्लैकमेल किया जा रहा है। और गाइस अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोगों ने इस एप्लीकेशन पे लोन लिया, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को harrasment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, जैसे कि लोन रिपेमेंट के लिए एडिटेड न्यूड पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर पे सेंड किया जा रहा है। लोन रिपेमेंट के लिए आपका डेटा का मिसयूज किया जा रहा है। लोन रिपेमेंट के लिए आपका edited nude picture social media पे वायरल किया जा रहा है। तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप लोग इस एप्लीकेशन से डरिए मत, इस एप्लीकेशन के एक भी पैसा रिपेमेंट मत कीजिए। इस एप्लीकेशन के खिलाफ जाके एक साइबर क्राइम कंप्लेन और पुलिस कंप्लेन जरूर कीजिए। और कैसे अगर इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल करके बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, लोन रिपेमेंट के लिए आपका एडिटेड न्यूड पिक्चर आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट को सेंड किया जा रहा है, तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को अच्छे से समझाइए कि मेरे साथ लोन के नाम स्कैम हो चुका है, मैं एक फर्जी लोन एप्लीकेशन पे लोन लेके फंस चुका हूँ। अगर लोन रिपेमेंट के रिलेटेड मेरे नाम पे किसी भी तरह की कॉल आए और कोई एडिटेड न्यूड पिक्चर सेंड किया जाए तो आप लोग इग्नोर करें। और गाइस अभी आप लोगों का मन में personal finance assistant loan application को लेकर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। क्या ये एप्लीकेशन आपके खिलाफ लीगल एक्शन ले पाएगा, क्या ये एप्लीकेशन आपका सिविल स्कोर डाउन कर पाएगा, क्या इस एप्लीकेशन की तरफ से कोई रिकवरी एजेंट घर पे आएगा। तो गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इस टाइप का सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन आरबीआई रजिस्टर नहीं होता है। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आरबीआई का कोई रूल्स फॉलो नहीं करता है। इस टाइप का सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं ले पाएगा। इस टाइप का लोन एप्लीकेशन आपका सिविल स्कोर डाउन नहीं कर पाएगा। और इस टाइप का सेवन डेज वाली लोन एप्लीकेशन की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए कोई रिकवरी एजेंट घर पर नहीं आएगा। इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉल और एसएमएस करके harrasment के अलावा कुछ नहीं कर पाएगा। और गाइस अगर personal finance assistant loan application की तरफ से लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को कॉल और एसएमएस करके बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो अगर इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का सोल्यूशन ये कि आप लोग इस टाइप का लोन एप्लीकेशन की कॉल को रिस्पॉन्स ना करें, ज़्यादातर इग्नोर करें और साथ ही साथ अपना सिम कार्ड को टेन डेज से लेकर फिफ्टीन डेज तक ऑफ कर दीजिए। और गाइस अगर उस नंबर पर व्हाट्सएप अकाउंट है तो व्हाट्सएप अकाउंट को भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दीजिए। फिर जब आप लोग टेन डेज से लेकर फिफ्टीन डेज बाद अपना सिम कार्ड और व्हाट्सएप अकाउंट को ऑन कीजिएगा तो आप लोग खुद देखेंगे कि इस टाइप का सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की तरफ से कॉल और एसएमएस आना बंद हो गया है। और इस टाइप के सेवन डेज वाले लोन एप्लीकेशन की कॉल से बचने का और एक सोल्यूशन ये कि आप लोग ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अननोन कॉल को ब्लॉक कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, अननोन नंबर से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली कट जाएगा। तो अगर इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं personal finance assistant loan application की रियलिटी बता दिया और साथ ही साथ ये भी बता दिया कि अगर कोई ऑलरेडी इस एप्लीकेशन पे लोन लेके फंस चुका है तो इससे बचने का सोल्यूशन क्या है। और कैसे अभी आप लोगों को मैं personal finance assistant loan application के वन स्टार रेटिंग रिव्यू दिखाऊंगा। वन स्टार रेटिंग रिव्यू देखने के बाद आप लोगों को और अच्छी तरीके से पता चल जाएगा कि personal finance assistant loan application एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है। तो गाइस जैसे कि पहले रिव्यू देख सकते हैं वेरी बैड ऐप, और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा कि इन्होंने इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई किया था और नाइन थाउजेंड रुपीज़ का लोन का अप्रूवल मिला था और जो लोन अमाउंट बैंक खाते में रिसीव हुआ था फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ और टेन वार प्रोवाइड किया गया था सिर्फ सेवन डेज के लिए। तो गाइस देख सकते हैं इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया कि डोंट इंस्टॉल, और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल करता है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए edited new picture contact list में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है। नीचे और भी देख सकते हैं इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इस एप्लीकेशन के इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल करता है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए edited new picture contact list में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया कि please don't install this app, और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए ड्यू डेट से पहले डिफरेंट डिफरेंट नंबर से कॉल करके बहुत तरीके से harrasment और ब्लैकमेल करता है, लोन रिपेमेंट के लिए एब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ करता है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट पे कॉल करने की धमकी देता है। नीचे और रिव्यू देख सकते हैं फेक लोन ऐप, और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है और ये एप्लीकेशन लोन रिपेमेंट के लिए edited new picture contact list में जितने सारे नंबर है सारे के सारे नंबर को सेंड करता है। तो अगर इस personal finance assistant loan application के बारे में प्ले स्टोर में वन स्टार रेटिंग पे ऐसे काफ़ी सारे नेगेटिव रिव्यू दिखने को मिल जाएगा और हर एक रिव्यू पे साफ साफ कह दिया गया है कि personal finance assistant loan application एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन की इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी बहुत ही ज़्यादा है।
और गाइस इस एप्लीकेशन के वन स्टार रेटिंग रिव्यू देख के आप लोगों को अच्छी तरीके से पता चल गया होगा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन पेन के लिए किस तरीके से harrasment और ब्लैकमेल किया जाता है। तो गाइस इसीलिए मैं हर बार बोलता हूँ कि कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले प्ले स्टोर में जाकर उस एप्लीकेशन के one star rating review checkout कीजिए, यूट्यूब और गूगल पे भी उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपर्ली वर्क कर रहे कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। तो गाइस मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि personal finance assistant loan application एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन से सावधान रहे और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें। और गाइस अगर किसी को लोन के रिलेटेड कोई इशूज़ या कोई प्रॉब्लम होता है, जैसे कि लोन रिपेमेंट करने के बाद भी अपडेट नहीं करता है, फिर दोबारा लोन रिपेमेंट के लिए आप लोगों को harrasment और ब्लैकमेल किया जाता है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और गाइस अगर किसी को अर्जेंट पैसे की जरूरत है, ज़्यादा लोन अमाउंट चाहिए, तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को काफ़ी सारे आरबीआई रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन का लिंक दिखने को मिल जाएगा और आप लोग ये सब लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस यही था इसका एक छोटा सा तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।